नमस्कार, स्वागत है आपका shreamrita's kitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ imli ki chatni. और imli ki chatni बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप चाट या दही बड़े खा रहे हो और उसमें imli ki chatni डाल दीजिए तो स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसे बनाकर एक से दो महीने तक फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। तो imli ki chatni बनाने के लिए सबसे पहले दो कप पानी में डेढ़ सौ ग्राम इमली भिगो देंगे। मैंने यहाँ पे बीज वाला इमली यूज किया है, आप चाहें तो बिना बीज वाला भी इमली यूज कर सकते हैं जो मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। और डेढ़ सौ ग्राम इसके अंदर गुड़ डाल देंगे और 10 से 15 मिनट तक भिगो के रखना है ताकि गुड़ अच्छे से गल जाए। तो गुड़ अच्छी तरह से गल चुका है और इमली का पल्प भी पानी के अंदर निकल गया है। तो अब हम इसे छान लेते हैं। अगर आप बिना बीज वाला इमली यूज कर रहे हैं तो आप उसे पानी में भिगोकर उसे मिक्सी जार में पीस लेंगे, उसके बाद छानना है। तो मैंने यहाँ पे बीज वाला इमली लिया है तो इसे पीस नहीं सकते, इसलिए हाथों से मसलते हुए इसका पल्प निकालना होता है। तो देखिए इसे हमने अच्छे से छान लिया है। थोड़ा बहुत इमली का पल्प इमली में दिखाई दे रहा है, इसलिए दोबारा एक कप पानी में इसे डालेंगे और हाथों से मसलते हुए इसके अंदर बचा हुआ पल्प निकाल लेते हैं। और अब इसके बीज को भी अच्छे से दबाते हुए निकाल लेंगे, जिससे कि छानने में आसानी होगी। और पानी को छान लेते हैं। तो डेढ़ सौ ग्राम इमली में मैंने तीन कप पानी यूज किया है। तो इसे भी अच्छी तरह से छान लिया है। और अब इस बचे हुए पल्प को निकाल देंगे। तो अब हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और एक चम्मच तेल डाल देते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से भूनना है ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। अदरक अच्छे से भून चुका है। आप चाहें तो इसके जगह पे सॉल्ट का भी यूज कर सकते हैं। तो अब इसमें इमली और गुड़ का पानी डाल देंगे और हाई फ्लेम पे इमली को पकाना है। तो पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें मसाले डाल लेते हैं। तो मसालों में एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच काला नमक और एक छोटा चम्मच देगी मिर्च का यूज़ किया है। इससे कलर भी अच्छा आता है और तीखापन भी आता है। तो अब हम इसे पका लेते हैं गाढ़ा होने तक। तो देखिए, imli ki chatni तैयार हो गई है, पहले से गाढ़ी हो गई है और कलर भी चेंज हो गया है। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, इतना ही इसे थिक करना है क्योंकि जब आप इमली की चटनी को ठंडा करेंगे तो ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और बहुत ही अच्छी इमली की चटनी बनी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिए कि आपको वीडियो कैसे लगी। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।